दो सितंबर पूर्णिमा के दिन सुबह दस बजकर तिरपन मिनट के बाद कुंभ राशि मिलेगी खुशखबर। पूर्णिमा तिथि एक सितंबर की सुबह नौ बजकर अड़तीस मिनट से शुरू होगी, जो कि 2 सितंबर 2020 को सुबह दस बजकर तिरपन मिनट तक रहेगी। इसी दिन से श्राद्ध पक्ष शुरू हो रहा है, जो कि 17 सितंबर को समाप्त होगा। श्राद्ध पक्ष को पितृ पक्ष के नाम से भी जाना जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद पूर्णिमा को पूर्णिमा श्राद्ध के नाम से जाना जाता है। पूर्णिमा के बाद एकादशी, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, अष्टमी, नवमी, दशमी, एकादशी, द्वादशी, त्रयोदशी, चतुर्दशी और अमावस्या श्राद्ध आता है। इन तिथियों में पूर्णिमा श्राद्ध, पंचमी, एकादशी और सर्व पितृ अमावस्या का श्राद्ध प्रमुख माना जाता है। अगर हम पूर्णिमा तिथि और समय के बारे में बात करें तो पितृपक्ष का आगमन राहु के नक्षत्र शतभिषा में हो रहा है और राहु के नक्षत्र में इस पक्ष का आरंभ होना ज्योतिष की नजर में बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। पूर्णिमा तिथि 1 सितंबर 2020 की सुबह नौ बजकर अड़तीस मिनट से शुरू होगी, जो कि 2 सितंबर 2020 को सुबह दस बजकर तिरपन मिनट तक रहेगी। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने जा रहे हैं। 2 सितंबर पूर्णिमा के दिन सुबह दस बजकर तिरपन मिनट के बाद कुंभ राशि को कोई खुशखबर मिल सकती है, उसी के बारे में आज के स्टूडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं कुंभ राशि के बारे में विस्तार से। सबसे पहले बात करते हैं उस दिन सुबह दस बजकर तिरपन मिनट के बाद किस तरह फायदेमंद बातें और किस तरह की खुशखबर आपको मिल सकती है उसके बारे में। आज का दिन आपके लिए बहुत ही सफलतादायक होगा। आपको बेकार की भागदौड़ करनी पड़ सकती है। अगर आपके स्वास्थ्य में कोई दिक्कत थी तो वह भी ठीक हो सकती है। आप हर काम को बढ़ चढ़कर कर सकेंगे। आज का दिन आपका खुशनुमा बीतेगा। आपका दिन उत्साह से भरा होगा। आपको लगभग हर बात में धैर्य रखना पड़ेगा। कोई भी काम जिसे आपने अपने ढंग से करना चाहते हो, यदि वह वैसा ना हो पाया तो आप झुंझला सकते हैं और झुंझलाहट होना स्वाभाविक हो सकता है। आप अपने शब्दों पर लगाम रखें। आपकी वाणी में आज चंद्रमा का वास है, इसलिए आपकी वाणी से ही आपके काम पूरे हो सकते हैं। जो भी आप बोलेंगे वह होकर ही रहेगा। अगर हम कुंभ राशि की कुछ ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो बच्चों की सेहत को लेकर आप काफी चिंतित रहेंगे। वाहन प्रयोग में लापरवाही ना बरतें। आपको अपनी आमदनी और खर्चों का संतुलन बनाए रखने की जरूरत है। प्रेम जीवन बिता रहे लोगों का समय ठीक-ठाक रहेगा। आप अपनी प्रिय के साथ कहीं घूमने का प्लान बना सकते हैं। अगर हम कुंभ राशि की धन राशिफल की बात करें तो धन में लाभ या करियर में सफलता के लिए मेहनत के साथ साथ आत्मविश्वास जरूरी है। समूह, क्लब या सोसाइटी का हिस्सा बनकर आप एक नया व्यक्तित्व पा सकते हैं। व्यापार या नौकरी में आपके सहकर्मी आपसे पूरे प्रभावित हैं और आपका साथ देंगे। यह समय प्यार और प्रतिबद्धता के मामलों में भाग लेने का है। अगर कोई संबंध अधिक धन और पैसे की मांग कर रहा है तो उसे नजरअंदाज ना करें। लक्ष्यों को पूरा करने के लिए आवश्यक संसाधन या लोग आपसे दूर जा सकते हैं, लेकिन उन्हें वापस लाने में संकोच ना करें। याद रखें, मेहनत का कोई विकल्प नहीं होता। अगर हम कुंभ राशि की करियर राशिफल की बात करें तो इस समय आपका आत्मविश्वास ऊंचाई के शिखर पर है। आप अपने सभी काम अपने उच्च अधिकारियों की उम्मीद के अनुसार ही पूरे कर सकेंगे। आप अपने काम को सौ प्रतिशत मन लगाकर ही करते हैं। आपका आत्मविश्वास सभी को आकर्षित कर लेता है। अगर हम कुंभ राशि की लव राशिफल की बात करें तो कोई शुभ चिंतक अचानक आए घरेलू मुसीबतों से छुटकारा पाने में आपकी मदद कर सकता है। चोरी या दुर्घटना से बचने के लिए सावधान रहे। अगर आपने प्यार के रिश्ते में कोई गलती की है तो याद रखें कि समय एक जैसा नहीं रहता, समस्याएं आती जाती रहती हैं। अगर हम कुंभ राशि की स्वास्थ्य राशिफल की बात करें तो ग्रहों का आप पर सकारात्मक असर रहेगा और आपको जोड़ों के दर्द में आराम मिलेगा। आप खुद में और अपने मूड में सुधार देखेंगे। आप मौके का फायदा उठाएं और कुछ व्यायाम करें ताकि आपको आने वाले समय में इसका लाभ हो। तो दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं किस तरह के काम करने वाले लोगों को भगवान शिव देते हैं कठोर दंड, इनसे हो जाते हैं नाराज। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, भगवान शिव जी की पूजा अर्चना का सबसे विशेष दिन सोमवार माना गया है। सोमवार के दिन भक्त शिव मंदिरों में जाकर भगवान शिव जी की पूजा अर्चना और जलाभिषेक करते हैं। भगवान शिव जी सबसे शीघ्र प्रसन्न होने वाले देवता माने गए हैं। अगर कोई भक्त अपने सच्चे मन से इनकी पूजा करता है तो वह उस व्यक्ति की सभी मनोकामनाएं जल्द ही पूरी कर देते हैं। भगवान शिव जी को कोई भोलेनाथ कहकर पुकारता है तो कोई महादेव कहता है। भक्त शिव जी को कई नामों से पुकारते हैं। मान्यता अनुसार जो भक्त भोलेनाथ को अपने सच्चे मन से याद करता है उसकी पुकार यह अवश्य सुनते हैं। परंतु भोलेनाथ जितने स्वभाव के भोले हैं, इनको गुस्सा भी उतना ही अधिक आता है। अगर इनको एक बार गुस्सा आ जाए तो इसको शांत करना किसी के बस की बात नहीं है।
आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से शिव पुराण में बताए गए कुछ पाप के बारे में जानकारी देने वाले हैं। अगर इनमें से कोई भी पाप व्यक्ति करता है तो उसको शिवजी के दंड का सामना करना पड़ता है। इसलिए अगर आप शिवजी की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो इस तरह के कोई भी कार्य ना करें। तो आइए जानते हैं शिवजी कौन से कार्य करने से आप पर नाराज हो सकते हैं उसके बारे में। अगर कोई व्यक्ति किसी सीधे साधे और भोले भाले इंसान को कष्ट पहुंचाता है या फिर किसी प्रकार की हानि पहुंचाने की कोशिश करता है तो ऐसे लोगों से देवों के देव महादेव क्रोधित हो जाते हैं, जिसकी वजह से व्यक्ति को इनके दंड का सामना करना पड़ता है। व्यक्ति अगर अपने मन में किसी के प्रति गलत सोच रखता है या फिर किसी को नुकसान पहुंचाने की सोचता है तो इसको बहुत बड़ा पाप माना गया है। शिव पुराण के अनुसार यह पाप की श्रेणी में आता है। शिव पुराण में इस बात का जिक्र किया गया है कि जो व्यक्ति बुरा बोलता है वह पाप का भागी बनता है। इस तरह के लोगों को भगवान शिव जी कभी भी क्षमा नहीं करते हैं। इसके अलावा अगर व्यक्ति किसी के मान सम्मान को ठेस पहुंचाता है तो वह सबसे बड़ा पाप कर रहा है। अगर कोई व्यक्ति गलत मार्ग पर चलकर अपना जीवन व्यापन करता है तो ऐसे लोगों से भगवान शिव जी नाराज होते हैं और उनको इनके प्रकोप का सामना करना पड़ता है। अगर कोई व्यक्ति किसी का धन हड़पने की कोशिश करता है तो ऐसे लोगों को भगवान शिव जी कभी माफ नहीं करते। अगर कोई व्यक्ति पराई स्त्री पर बुरी नजर रखता है तो यह पाप की श्रेणी में आता है। इस तरह के लोगों को भगवान शिव जी कठोर से कठोर दंड देते हैं। ऐसा बताया जाता है कि जिस व्यक्ति के ऊपर भोले बाबा का आशीर्वाद बना रहता है उसके जीवन की तमाम परेशानियां दूर रहती हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपसे भोले बाबा नाराज ना रहे तो आपको उपरोक्त बताए गए कार्यों से दूर रहना होगा, क्योंकि शिव पुराण में इन सभी कार्यों को पाप की श्रेणी में रखा गया है। अगर कोई व्यक्ति इस तरह के कार्य करता है तो वह पाप का भागी बनता है और भगवान शिव जी उनको दंड देते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।